Hello my dear students, welcome to Talking Textbooks, leaving no child behind. हम लोग आज जो है रिवीजन करने वाले हैं, right? So what you need to do is you have to open your notebooks, right? आपने जो साउंड चैप्टर के नोट्स बनाए हुए हैं उन्हें ओपन कर लो और साथ साथ रिवीजन करते चलो। कोई भी चीज़ छूट गई है तो उसे नोट कर लो, राइट? सो आज का जो दिन है वो रिपीट का दिन है, तो आज कुछ नया नहीं पढ़ेंगे, लेकिन जो पढ़ा है उसे रिवाइज करेंगे ताकि हमारे ब्रेन में वो बिल्कुल अच्छे से बैठ जाए, ठीक है? और हम लोग जो ये साउंड चैप्टर पढ़ रहे हैं that is very much important for the school examination as well as the Olympiad level. So basically हम जो कुछ भी पढ़ते हैं वो हम इसी, अ, सोच के साथ पढ़ते हैं कि भाई हम लोग स्कूल एग्जामिनेशन भी क्रैक कर लें और साथ ही साथ ओलंपियाड की तैयारी भी कर लें, right? And that is the main thing, क्योंकि कई बच्चों को पता ही नहीं होता कि ओलंपियाड जैसी कोई चीज़ भी होती है, राइट? एंड, uh, क्योंकि उन्हें पता नहीं होता तो उसके लिए वो सोचते भी नहीं है। लेकिन कुछ बच्चे होते हैं जिन्हें पता होता है लेकिन वो तैयारी करने का नहीं सोचते हैं। फिर कुछ ऐसे बच्चे भी होते हैं जो सोचते भी हैं, तैयारी भी करते हैं, क्रैक नहीं हो पाता है। फिर कुछ ऐसे बच्चे भी होते हैं जो सोचते भी हैं, तैयारी भी करते हैं और क्रैक हो जाता है। सो बेसिकली हम उन बच्चों की तरह जाने की तरह कोशिश करेंगे जो कि क्या करते हैं, जो कि जिन्हें पता भी होता है ओलंपियाड के बारे में, जो कि तैयारी करने की कोशिश भी करते हैं और क्रैक भी कर लेते हैं, ठीक है। और ये सब किसके साथ कर रहे हैं हम? स्कूल एग्जामिनेशंस के साथ। सो बेसिकली हम लोग आपको ये तैयारी कराने के लिए हेल्प कर रहे हैं कि आप लोग जाओ और शाइन करो और सारे एग्जामिनेशंस को क्रैक करो। Alright, so what you have to do, you have to just stick with us, you have to stay with us, study with us, and that's it, and then you will be shining star. ठीक है? If you want any DPP or study material, you can access them from the Telegram channel. और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये TTB07 इसे लिखना होगा टेलीग्राम के सर्च बॉक्स में, ठीक है। टेलीग्राम के सर्च बॉक्स में TTB07 लिखोगे तो हमारा सेवेंथ क्लास का चैनल अपीयर हो जाएगा, उसे ज्वाइन कर लो। ज्वाइन करने के बाद आपको DPP और स्टडी मटेरियल भी मिलेगा, साथ ही साथ आपको अपकमिंग चैप्टर्स के नोटिफिकेशंस भी मिल जाएंगे। And that is a good thing, right? तभी तो आप तुम लोग जल्दी जल्दी पढ़ाई करोगे शुरू। अब देखो, ये जो आप लोग देख रहे हो ना अपनी स्क्रीन पे, ये है वो टीम जो कि आपके पीछे हाथ धो के पड़ी है कि आप जाओ और सारे के सारे एग्जामिनेशंस को क्रैक करो। And we are very doing much, uh, hard work for you all, ताकि आप लोगों को हम प्रिपेयर कर सके एंड आपको इस एबल बना सके कि आप ओलंपियाड्स को क्रैक करो with, uh, school examination. School examination तो देखो सभी क्रैक करते हैं, राइट? स्कूल एग्जामिनेशन में हर कोई पास हो जाता है, ठीक है। कुछ बच्चे नहीं हो पाते, ठीक है, वो चलता है, but school examination is total normal. If you want to be exceptional, do something else, right? Go for the Olympiad, try them out, stand them in, right? तब जाके तुम्हें पता चलेगा तो कि तुम कहाँ स्टैंड करते हो अपनी नॉलेज में। And that is the main thing. हमें टेस्ट करते रहना चाहिए कि भाई हमारी जो नॉलेज है वो कितनी है, right? Let's prepare for the future.
ठीक है, तो उसी के श्रृंखला में मैं आपको कुछ और नया बताती हूँ। वैसे तो मैं हर बार बता चुकी हूँ, बट फिर भी मैं आपको ऐसे ही बताऊंगी जैसे ये कुछ सब कुछ नया नया है, ठीक है। तो देखो आपको क्या करना है, आपको इस वेबसाइट पे जाना है W W W dot talking textbooks dot in. आपको इस वेबसाइट पे जाना है, ठीक है। आप जब इस वेबसाइट पे जाएंगे you will be getting two type of packages. One is the full package, second one is the test series, ठीक है। तो जो फुल पैकेज होता है उसका नाम फुल है क्योंकि उसके अंदर सब कुछ आपको इंक्लूडेड मिलेगा, right. You will be getting the study material जो कि कॉम्प्रहेंसिव है, जिसके अंदर ओलंपियाड्स के क्वेश्चंस भी इन्वॉल्व हैं और स्कूल एग्जामिनेशन के क्वेश्चंस भी इन्वॉल्व हैं, तो आपकी दोनों की तैयारी साथ-साथ हो जाएगी। सेकेंड थिंग आपको क्या मिलने वाला है, वीडियो क्लासेस, ठीक है, या फिर लाइव क्लासेस। सो बेसिकली उसको एज अ सप्लीमेंट्री आप यूज़ कर सकते हैं and you can definitely study from them, right. Third thing what you will be getting the homework submission feature. आपको होमवर्क करना होगा और हमें सबमिट करना होगा, ठीक है। Fourth thing you will be getting what, bi weekly quizzes. Bi weekly quizzes में आपको हर एक वीक में एक्चुअली हर एक वीक में आपको दो बार टेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है। एंड uh, जब जल्दी जल्दी हम टेस्टिंग करते हैं ना तो हमें जल्दी जल्दी पता चलता है कि भाई ये टॉपिक हमारा वीक था, हमें इसे स्ट्रॉन्ग करना चाहिए, ठीक है। तो इससे आपको जल्दी से जल्दी आपके नॉलेज के बारे में पता चलेगा कि भाई ये कमी है और ये मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। So you will act accordingly, right. And then the final thing you will be getting the periodic test papers. Periodic test papers आपको बताएंगे कि आप जिस एग्जामिनेशन को क्रैक करने का सोच रहे हैं एक्चुअली में उस एग्जामिनेशन का पैटर्न क्या है, ठीक है, उसमें कितने क्वेश्चंस आते हैं, आपको कितनी देर में कितने क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, राइट, एंड uh, कितने लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, नेगेटिव मार्किंग होती है या नहीं होती। सो, ये सब बातें क्लियर हो जाएंगी पीरियोडिक टेस्ट पेपर से। सो ओवरऑल आपको इसमें सब कुछ मिल गया, आपको टेस्टिंग मिल गया, आपको ओलंपियाड की जानकारी मिल गई, ठीक है, आपको स्टडी मटेरियल मिल गया, आपको लाइव क्लासेस मिल गई, आपको होमवर्क सबमिशन फीचर मिल गया, and also doubts are included in this, and definitely हम लोग आपके डाउट्स को भी सॉल्व करेंगे, right. So this is a full package. So if you are one जिसको ऐसा लगता है कि उसके पास गाइडेंस नहीं है proper, right, so they can definitely go for the full package. लेकिन कुछ ऐसे बच्चे हैं जिन्हें पढ़ना बहुत पसंद है और वो सब कुछ पढ़ते हैं, राइट, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि भाई एक ओलंपियाड स्पेसिफिक उनके पास टोटल नॉलेज है या नहीं, राइट, तो उसके लिए वो टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करने के लिए के बाद एक्चुअली में what you will be getting is the periodic test papers and you will be getting the bi-weekly quizzes along with the video classes. Alright, so uh, आप टेस्ट सीरीज़ को भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप फुल पैकेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं, that's totally up to you. And अगर आपको लगता है कि आपको इनके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए, the further information, then you can call us and the number is nine one nine five four nine zero four double one double one. Alright, so definitely you can call us on that number.
And remember, if, if in any case you decided to buy these packages, so beware and always remember a code CYLIVE. Alright, अगर जैसे मान लो तुमने सोचा कि भाई मुझे ये खरीदना है, तो इस कोड को याद रखो CYLIVE, क्योंकि इस कोड को लिखने पे you will be getting 30% discount and that is a good thing, right, that you should remember it. चलो, तो ये तो थी हमारी रोज की बात जो हम रोज करते थे। सो, अब हम अपना क्या शुरू करते हैं, रिवीजन शुरू करते हैं। So promise yourself that you will be watching the whole lecture, you will be making proper notes, proper, I am telling about proper notes, right, and revising on the daily basis. So revision करना तो ज़रूरी है ही है, ठीक है। वैसे भी आज का दिन रिवीजन का दिन है, तो हम लोग रिवीजन करने वाले हैं। एंड ऑफ कोर्स हमें इस बात में भी ध्यान रखना है कि इस रिवीजन के साथ साथ आपको रोज का रिवीजन जो आप कर रहे हो वो भी करना है। ऑलराइट, ऐसा नहीं है कि आज रिवीजन कर लिया तो अब जो 15 मिनट्स का रिवीजन करते हैं वो नहीं करेंगे, ठीक है, उसको भी करना है और आज का लेक्चर में रिवीजन तो है ही है। ऑलराइट, चलो तो हम लोग देखते हैं, स्टार्ट करते हैं व्हाट इज साउंड से। We, uh, listen to that, right, हमने ये चीज़ सुनी, आवाज़ आई, हम तक आई, we heard that, we got a sensation. So what is that even? जो एनर्जी हमारे कानों तक पहुँची, जो हमने सेंस की जिस एनर्जी को through our ears, that is sound actually में। Alright, so just like this is saying hello to you, so I know you are not getting its voice but still it is saying hello, right. दे-, देखो, तो हमें पता चला था कि भाई जो साउंड होता है इट जस्ट एन एनर्जी, एक ऐसी एनर्जी जो किसी, अ, एक, एक बॉडी से प्रोड्यूस होती है, ठीक है, एक वाइब्रेटिंग बॉडी से प्रोड्यूस होती है and it reaches up to our ears and we sense that, right, that is sound actually. Alright, so what you need to understand is sound is just an energy that's got produced by a vibrating body and that reaches up to our ears, right? It is sensed by our ears. That's why we call it what? Sound. Alright, चलो फिर हमने देखा था कि भाई जो साउंड एक्चुअली में होता है उसे एक मीडियम चाहिए होता है, ठीक है। तो देखो हमने क्या सीखा था, हमने सीखा था कि साउंड जो होता है उसे प्रोपगेट करने के लिए, मतलब जहाँ पे साउंड प्रोड्यूस हुई और हमारे कानों तक पहुँचने के लिए उसे एक मीडियम की ज़रूरत होती है, and that medium can be solid, can be gas, can be liquid, but vacuum is not an option, ठीक है। तो मतलब साउंड जो है वो गैस में से ट्रैवल कर सकती है, वो लिक्विड में से ट्रैवल कर सकती है, वो सॉलिड में से ट्रैवल कर सकती है, but it cannot travel through the vacuum because, because, because वैक्यूम में कोई पार्टिकल्स ही नहीं है, ठीक है। मतलब यहाँ पे साउंड जो एनर्जी है एक्चुअली में वो कैसे आती है, that is the main thing. Sound आती है किसकी वजह से? पार्टिकल्स की वजह से, मतलब किसके? मीडियम के पार्टिकल्स। सो गैस में you all know there are the particles, right? Particles of gas, right? तो क्या होता है एक्चुअली में, जब स्पीक करते हैं, जब साउंड एनर्जी प्रोड्यूस होती है, वो साउंड एनर्जी पार्टिकल्स जो होते हैं वो पासिंग द गेम खेलते खेलते उस एनर्जी को पास ऑन कर देते हैं हमारे ईयर्स तक, राइट right? तो अगर ये पासिंग द गेम खेलने वाले ये जो पार्टिकल्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, अगर ये नहीं हो तो क्या होगा? अगर ये नहीं होंगे तो फिर ये कंडीशन हो जाएगी that sound will not propagate, right? So no particles, no sound propagation, right? And that is the reason कि वैक्यूम के अंदर साउंड ट्रैवल नहीं करती, ठीक है। So basically what you need to understand that these particles are responsible for propagation of sound. If there are no particles in the medium, no sound propagation will take place. All right, you need to understand sound is only propagated through the molecules only. They always play passing the game with the energy, right? वो क्या करते हैं, एनर्जी लेते हैं, ठीक है, वाइब्रेट करते हैं and they pass on the energy to another particle. फिर वो जो पार्टिकल है जिसको एनर्जी मिली है वो वाइब्रेट करता है and it pass on to the next one. So that's how they play the passing the game by the using the energy actually, and it propagates, right? So that is the thing, how a sound propagates, and it always need a medium to do so. All right, चलो, साउंड डिपेंड्स ऑन वाइब्रेशंस, ये चीज़ हम लोगों ने सीखी थी। It does depend on vibration because it is produced by these vibrations also, it is carried on by these vibrations also. देखो, साउंड जब प्रोड्यूस हो रही है, सो द रीज़न इज, जब साउंड प्रोड्यूस होती है तो जो बॉडी साउंड प्रोड्यूस कर रही होती है वो वाइब्रेट करती है, ठीक है। अब जैसे लेट्स से वीणा की अगर हम बात करें, ठीक है, तो वीणा में क्या करते हैं, स्ट्रिंग जो होती है उसे पुल करते हैं, राइट। जब हम उसे पुल करते हैं, स्टक करते हैं, तो वो क्या होता है, वाइब्रेट करने लग जाती है, and just because of that vibration you are getting a sound, right. तो यहाँ पे बॉडी वाइब्रेट किया तब जाके साउंड प्रोड्यूस हुआ, उसके बाद मीडियम के पार्टिकल्स वाइब्रेट करते करते पास ऑन करेंगे तो साउंड प्रोपगेट भी होगा। सो बेसिकली साउंड जो है उसका प्रोपगेशन, उसका प्रोडक्शन सब वाइब्रेशंस पे डिपेंड करता है, and that's why sound is all about vibrations, right. जैसे आप देखो यहाँ पे ये वीणा, हम लोग उसको क्या करें, गिटार में भी ऐसा ही होता है, राइट। सो यहाँ पे जो टाइटली, uh, स्ट्रेच्ड जो स्ट्रिंग्स होती हैं, राइट, हम उसको पुल करते हैं, हम उसको, uh, एक तरीके से डिस्प्लेस करते हैं, so it gets vibrated and due to that vibrations जो साउंड एनर्जी है वो क्या करती है, प्रोपोगेट करती है from one place to another, ठीक है। तो sound is all about vibration, and do you know what a vibration is?
Vibration is the movement of back and forth of a particle, right? मतलब एक पार्टिकल, ठीक है, क्या कर रहा है, आगे जा रहा है, ठीक है, पीछे जा रहा है, फिर आगे जा रहा है, फिर पीछे जा रहा है। So that is what back and forth movement of a particle, that is called vibration. Alright, so basically if a body does that, that means that body is vibrating. Alright, Ba- rapid back and forth motion of a particle about its mean position is known as vibration. So let's say this is the mean position, I am standing on the mean position. Alright, now I got the energy. जैसे ही मुझे एनर्जी मिलती है मैं क्या करूँगी, वाइब्रेशन करूँगी, ठीक है। Imagine that I am a particle, ठीक है, of a medium, of any medium. Alright, I am in the mean position. So what I will be doing here, जब मुझे एनर्जी मिलेगी I will go like this, I will come back to my mean position and then I'll go in the opposite direction and then I'll come back on my mean position. ठीक है, तो मैं mean position के about back and forth, back and forth, back and forth movement करूँगी and if I do that rapidly then that will be counted as a vibration. ठीक है, तो we got the things कि सिर्फ vibration is important, uh, in sound, right? तो मतलब प्रोड्यूस भी वाइब्रेशन से हो रहा है, प्रोपोगेट भी वाइब्रेशन से हो रहा है, and that's why we are saying that vibrations is all about, sound is all about vibrations actually. ठीक है, so it is the necessary conditions also. ठीक है, it is the necessary, uh, necessary condition, necessary condition, right? So अगर sound, uh, if there are no vibrations, so there would be no sound. ठीक है, basically that is what we are going to understand here. चलो फिर हमने एक फन एक्टिविटी की थी, तुमने किया ना घर पे, तो देखो क्या होता है actually what we will be doing here, मतलब हम लोगों ने क्या, मतलब ऐसा हम फन एक्टिविटी करने का सोच रहे थे, ठीक है। तो what we did, oops, so what we did, we just need a partner in a balloon, any, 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 uh, you know, uh, anything, your friend, your mama or your brother, sisters, right? Anybody can be there. Alright, so क्या होता है, एक बलून लो तुम, ठीक है, and, uh, blow that balloon, उसको फुलाओ, उसे टाइटली पैक कर दो, alright, and then ask your partner to speak into the balloon, ठीक है, बलून का जो सरफेस है ना, like this, like this, try to speak it into the balloon and stuck that balloon into, uh, on your ear, so you will be hearing the vibrations, you will be feeling the vibrations actually, and you are getting the voice also, sound also, right? And that will be showing कि भाई वाइब्रेशन से ही जो साउंड है वो प्रोपगेट करती है, and that is also good thing, right? इससे हमें पता चलेगा कि सचमुच में ऐसा होता है, this is truly possible, राइट? तो हम वो वाइब्रेशंस भी फील कर सकते हैं और हम साउंड सुन भी सकते हैं, राइट? अब देखो कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स um, होते हैं जिनमें वाइब्रेशंस होते हैं, जिनके कुछ पार्ट्स वाइब्रेट करते हैं एंड दे प्रोड्यूस साउंड। जिसमें से जैसे हम एग्जांपल ले तबला का, ठीक है, तो तबले में क्या होता है, व्हाट वी डू, हम तबले को बजाने के लिए, तबले की साउंड को प्रोड्यूस करने के लिए व्हाट वी डू, उसका जो सरफेस है, उसका जो टाइटली पैक्ड मेम्ब्रेन है, हम उसे स्टक करते हैं, राइट right? उसको उस पर स्टक करते हैं, राइट? जैसे ही हमने स्टक किया तो क्या होता है, वो जो मेम्ब्रेन है वो वाइब्रेट करने लगती है and due to that vibration आपको एक वॉइस सुनाई देती है। किसकी? तबले की वॉइस सुनाई देती है, ठीक है। तो as you can see here, एक ये वाला जो सरफेस है ना जिसके ऊपर ब्लैक डॉट है, इस सरफेस को हम स्ट्रक करते हैं, right, and due to that you get a sound. इसी तरीके से वीणा में देखो, इस वीणा के अंदर हम टाइटली पुल्ड, टाइटली पुल्ड और स्ट्रेच जो स्ट्रिंग्स होती हैं हम उन्हें पुल करते हैं and make it vibrating so that they produce sound, alright. And उसके अलावा तुम बांसुरी में देखो, फ्लूट जिसे हम कहते हैं, राइट, तो फ्लूट के अंदर क्या होता है, फ्लूट के अंदर होता है एयर, और हम एक्चुअली में क्या कर रहे होते हैं, एक्चुअली में हम ब्लो करके एयर कॉलम को वाइब्रेट करवाते हैं एंड दैट्स हाउ वो चीज़ वाइब्रेशन अगर होगी we will be getting a sound, right. So that is the main thing, कुछ ना कुछ अगर वाइब्रेट हो रहा है then we are getting sound, right. चलो अब हम देखते हैं हाउ ह्यूमंस यानी कि us produce sound. So basically we have what, we have a vocal cord, alright. First of all we have a voice box, ठीक है। सो, हमारा जो वॉइस बॉक्स होता है एक्चुअली वो कैसा दिखता है, कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। So this is the voice box. I also have a voice box, you also have a voice box, everyone has a voice box जो भी कि स्पीक करते हैं, राइट। सो देखो इसमें क्या होता है, इसके अंदर होते हैं दो वोकल कॉर्ड्स, ठीक है। ये जो ग्रे कलर के आप देख रहे हो ना, जो ऐसे बंद हो रहे हैं और खुल जाते हैं, ठीक है, ये क्या है, these are the vocal cords, ठीक है। और ये जो वोकल कॉर्ड्स हैं ये क्या करते हैं, इस तरीके से सिचुएटेड होते हैं on the, you can say on the top of the your oesophagus, the wind pipe, alright. So ये जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं और जो पूरा वॉइस बॉक्स होता है वो एक्चुअली में यहाँ पर गले में and at the end of the wind pipe और ईसोफेगस, वहाँ पर वो सिचुएटेड होता है, ठीक है। सो ट्राई इट योरसेल्फ, एक बार ऐसे हाथ रख के बोलने की कोशिश करो, you will be feeling there is a vibration here, यहाँ पे वाइब्रेशन फील होता है, सचमुच में तुम्हें फील होगा। Try it out right now, अभी ट्राई करके देखो, ठीक है, तुम्हें पता चलेगा that there is a vibration, ठीक है। अब देखो क्या हो रहा होता है एक्चुअली में, ये जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं ना, ये टाइटली, बिल्कुल टाइटली क्या होते हैं, वहां पर प्लेस्ड होते हैं, ठीक है। And they are attached with the muscles also, as you can see here, these are the what muscles, ठीक है। ये जो रेड कलर की है ना, ये मसल्स होती हैं। एंड ये क्योंकि विंड पाइप के ऊपर होता है, उसके एंड पे होता है, right. So there is a slit, as you can see, खुल जाता है, बंद हो जाता है। So there is a slit जिसके अंदर से एयर बाहर आ सके, ठीक है। तो जब हम बोलते हैं एक्चुअली तो उस वक्त क्या हो रहा होता है, हमारे जो लंग्स होते हैं वो एयर को थ्रो आउट कर देते हैं थ्रू दैट स्लिट, ठीक है। थ्रू आउट मतलब ये जो स्लिट है, इस स्लिट से जो हमारी एयर होती है, जो हमारे लंग्स में होती है, तो हमारे लंग्स उसे बाहर निकाल देते हैं, ठीक है, थ्रू दैट स्लिट। एंड जैसे ही वो इसमें से बाहर निकलती ना एयर, तो ये जो वोकल कॉर्ड्स, ये जो होते हैं, ये जो दो वोकल कॉर्ड्स होते हैं, ये वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट करने लगते हैं। And when they vibrate we get a sound. Alright, so that's how humans produce sound. अब देखो इसमें भी अलग-अलग तरीके की चीज़ें हैं। कैसे? जैसे as you can see here, यहाँ पर ये जो एज यू कैन सी यहाँ पर जो ये रहते हैं ना मसल्स, जो कि वोकल कॉर्ड से अटैच रहती हैं, ड्यू टू दैट मसल्स जो वॉइस होता है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है सभी का। किसी का मोटा वॉइस होता है, किसी का पतला होता है, ठीक है। So there are various types of voices. तो हमें वॉइसेस कैसे मिलती है, कब मिलती है, let me tell you that, ठीक है। चलो, सो देखो जब मसल्स कैसी होती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है या फिर स्ट्रेच होती है, ठीक है, या तो वो कॉन्ट्रैक्ट हो रही है या फिर स्ट्रेच हो रही है, उस वक्त एक्चुअली में क्या हो रहा होता है, वोकल कॉर्ड्स कैसे हो जाते हैं, टाइट और थिन हो जाते हैं, ठीक है, टाइट और थिन हो जाते हैं। Due to that we get a what, high frequency sound, जिसे हम क्या बोलते हैं, श्रिल वॉइस, यानी कि पतली आवाज हम जिसे बोलते हैं, ठीक है। तो क्या हो रहा होता है एक्चुअली में, तुम्हारे जो मसल्स हैं, जिन जो वोकल कॉर्ड से अटैच होती हैं, वो जो मसल्स होती हैं एक्चुअली में, look here the shaded one, ठीक है, ये जो मसल्स होती हैं एक्चुअली, ये वाली जो मसल्स हैं ये जब स्ट्रेच होती हैं या कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, so they make the vocal cords tight and thin, and due to that a high frequency sound is produced, right? Uh, you can say a shrill voice is produced. वहीं पर अगर ये जो मसल्स हैं ये रिलैक्स मोड में होंगी तो इसकी वजह से क्या होगा, ये जो वोकल कॉर्ड्स हैं वो भी लूज एंड थिक हो जाएंगे, ठीक है, and due to that we get a hoarse sound, that we can say a low frequency sound, ठीक है। So we get a hoarse sound. And let me tell you the examples of a hoarse sound. Roaring of a lion. When a lion roar, क्या होता है, बहुत ज़्यादा एम्पलीट्यूड में एंड लो फ्रिक्वेंसी का साउंड प्रोड्यूस होता है। So that is the example of a hoarse sound. And that's we can say हमें, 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 um, मोटी आवाज़ जब मिलती है, that is the low frequency, ठीक है। तो जो मोटी आवाज़ हमें सुनाई में आती है, that is because of when the muscles are loose and the vocal cords are thick and loose, ठीक है। So we can definitely say that. चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। So we saw the propagation of sound, कैसे साउंड प्रोपगेट होता है। I told you what I did. क्या होता है, जैसे ही, जैसे ही सोर्स ने वाइब्रेट किया, ठीक है, सोर्स ने वाइब्रेट किया and due to that vibrations, वो जो वाइब्रेशंस थे वो उसके बगल में जो एयर के पार्टिकल्स थे वो सारे के सारे वाइब्रेशंस ऐसे चले गए, ठीक है। सारे के सारे वाइब्रेशंस में एक्चुअली में क्या होता है, back and forth, back and forth होता है, राइट। तो क्या होगा, let's say this is the thing, ठीक है, this is the source of the sound. तो क्या होता है, जब ये ऐसे जाएँगे तो सारे के सारे एयर के पार्टिकल्स को उधर की तरफ धक्का मिल जाता है, सो दे गो अवे देयर। तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे कंप्रेशन का रीजन हो जाएगा क्रिएट, सारे पार्टिकल एक जगह इकट्ठे हो जाएँगे ना, दैट्स वाई वहाँ पे कंप्रेशन का रीजन क्रिएट हो जाएगा। कंप्रेशन मतलब high pressure, right, and high density, ठीक है। एक ऐसा रीजन जहाँ बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे ही सोर्स ऐसे जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, तो क्या होगा, they will get a lot of space, so they will separate out, ठीक है, दूर दूर हो जाएँगे। सो उस टाइम पे जब वो दूर दूर हो जाएँगे, so there is the reason of what, refraction, not the refraction, rarefaction actually, right. And वो जो रीजन होगा that is of low pressure and low density, ठीक है। सो उसके बाद वापस से जो हमारा सोर्स है वो ऐसे जाएगा, वाइब्रेशन करेगा, again we get a region of compression, the number of particles are more, there will be lot of pressure, and then जब वापस से सोर्स पीछे जाएगा, there will be a lot of space and the rarefaction region is created, the particles are separated out, they are they are maintaining the social distancing also, right? So there will be less pressure, the less density. So that's how when a sound, sound propagate, you will be getting regions of compressions, rarefaction, compressions, rarefactions, and this will goes on and on until, until those vibrations reach up to your ears. See this. अभी नॉर्मल था, देखो नॉर्मल है, but there are the regions going away, वो रीजन्स मूव कर रहे हैं, ठीक है, rarefactions, compression, rarefactions, compression, they are moving ahead. That shows us that energy is moving on, right, because of the particles. Alright, so that's how, that's how a sound, prop-, sound propagate. Uh, and even rem-, remember that, that sound it cannot propagate through the vacuum, cannot propagate through the vacuum. So always remember that, ठीक है। तो अगर इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर हम बोलें कि जो साउंड होता है उसे मीडियम चाहिए होता है, राइट। साउंड में एक्चुअली क्या हो रहा होता है कि जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या कर रहे होते हैं, एक्चुअली पार्टिकल्स अपनी जो एनर्जी उनको मिली होती है उसे पास ऑन करते हैं ड्यू टू वाइब्रेशंस, ठीक है। खुद भी वाइब्रेट होते रहते हैं और एनर्जी पास ऑन करते रहते हैं। सो, जब वो वाइब्रेशन करते हैं और एनर्जी को पास ऑन करते हैं, सो व्हाट हैपेंस, खुद तो वो दूर दूर नहीं जाते ना, ऐसा तो नहीं करते ना कि सोर्स से एनर्जी लिया और भाग के कान तक चले गए और कान को दे दी, ऐसे तो नहीं करते, राइट। वो अपनी ही जगह रहते हैं, दे डू नॉट मूव।
So that is a wave also, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, व्हेनेवर एनर्जी मूव्स, ठीक है, कभी एनर्जी अगर मूव करती है, पार्टिकल्स वहीं के वहीं रहते हैं, so that is a wave, ठीक है। So sound is a wave, that is the energy which goes on, particles move नहीं करते बट एनर्जी डज, ठीक है। और साउंड जो है वो कौन सा वेव है, लॉन्गिट्यूडिनल वेव है। लॉन्ग, लॉन्गिट्यूडिनल वेव क्यों? Because of the compressions and rarefactions, ठीक है। Now let's, uh, we have seen the, uh, experiment, है ना, हमने एक्सपेरिमेंट देखा था। सो व्हाट वी डिड, हमने एक्सपेरिमेंट में क्या किया था, हमने एक कांच का जार लिया बहुत बड़ा, ठीक है। उस कांच के जार के अंदर हमने एक इलेक्ट्रिक बेल को टांग दिया, ठीक है, हैंग कर दिया, ठीक है। और इस इलेक्ट्रिक बेल का जो स्विच है उसे हमने जार के बाहर कनेक्ट करा, ठीक है। अब देखो उसके बाद हमने ऊपर से एक कॉर्क लगा के इसको टाइटली बिल्कुल पैक कर दिया, ठीक है। और इस कॉर्क के अंदर से हमने स्विच जो है वो बाहर ले लिया, ठीक है। Now we can on it, on कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं बाहर से ही, है ना। और अंदर हमें कांच के जार में ये इलेक्ट्रिक बेल दिख रहा है। फिर हमने क्या किया, इसका जो बेस है उसमें यहाँ पे हमने टाइटली स्ट्रेच्ड रबर प्लेट या फिर बिल्कुल इसको टाइटली पैक कर दिया, ठीक है। बेस भी हमने बिल्कुल टाइटली पैक कर दिया। एंड उसके बाद हमने क्या किया कि ये, अ, जो एज यू कैन हैव सी हियर, एक होल से हमने एक वैक्यूम पंप को अटैच कर दिया, ठीक है, ड्यू टू द बेस, ठीक है। बेस में जो थे उसके अंदर होल किया एंड उससे हमने एक वैक्यूम पंप, पंप को अटैच कर दिया। अब पूरा सेटअप हो चुका है। अब फिर हमने क्या किया, हमने इस बेल का स्विच ऑन किया। जैसे ही हमने स्विच ऑन किया हमें दिखाई दिया कि ये जो इलेक्ट्रिक बेल है ये बज रही है, और हमें फिर साउंड भी आई कि भाई इलेक्ट्रिक बेल बज गई, उसका साउंड हम तक आ रहा है। रीज़न हमें क्यों सुनाई दिया, बिकॉज इस, अ, बेल के आसपास there are the air molecules, and वो जो एयर मॉलिक्यूल्स थे उन्होंने क्या किया, साउंड को, एनर्जी को प्रोपोगेट कर दिया, आगे बढ़ा दिया, पास ऑन कर दिया। ड्यू टू दैट कांच तक भी वो साउंड एनर्जी पहुँची। फिर कांच के through, because we know that solid में से भी तो ट्रैवल होती है, तो कांच के अंदर से भी जो है साउंड एनर्जी ट्रैवल हुई and it then comes to your ears, ठीक है। लेकिन अब हम नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। फिर हमने वैक्यूम पंप को ऑन किया and when we on that vacuum pump क्या हुआ एक्चुअली में, अंदर जितना भी एयर था वो सक आउट हो गई, ठीक है। वो क्या हो गई, सक आउट हो गई। इससे क्या हुआ, अंदर का जितने भी एयर मॉलिक्यूल्स थे वो सब चले गए, वैक्यूम पंप ने उन सबको सक कर लिया, ठीक है। Now there are no air molecules around the electric bell. अब हमने वापस से स्विच ऑन किया। जब हमने वापस से स्विच ऑन किया, now you can see the bell that it is ringing but you are not getting the sound, because उसको प्रोपोगेट करने वाले जो एयर मॉलिक्यूल्स उसके चारों तरफ थे वो अब नहीं है, हमने वैक्यूम पंप से उनको हटा दिया। So there is no air inside the glass jar and due to that जो साउंड है, जो इलेक्ट्रिक बेल का साउंड था, वो हम तक पहुंचेगा ही नहीं। Alright, and that this shows, actually में this shows that कि जो साउंड है वो बिना किसी मीडियम के नहीं जा सकता, प्रोपगेट नहीं कर सकता। And this is the reason actually में, this is the reason कि अगर मानो मून पे, ठीक है, मून पे अगर कोई, uh, यू कैन से कोई एक्सप्लोजन हो जाए, ठीक है, या फिर कुछ बहुत बड़ा सा कुछ एस्ट्रॉइड वेस्ट्रॉइड टकरा जाए मून से, तो you will not getting any sound from there, because moon के चारों तरफ क्या है, vacuum, and due to that moon के ऊपर कोई भी साउंड अगर प्रोड्यूस होती है, you will not getting any sound, तुम्हें कोई साउंड ही नहीं सुनाई देगी because of that, because there is vacuum and it will not propagated. So तुम्हें नहीं पता चलेगा कि मून पे कुछ एक्सप्लोजन एक्सप्लोजन हुआ भी है कि नहीं, ठीक है। तो ये जो है हम लोगों ने क्वेश्चन देखा था, मून के पास ना तो कोई एटमॉस्फेयर है, ठीक है, the space above the atmosphere is also vacuum, if some explosion takes place on moon, sound of the explosion will not be propagated to the earth, हम तक कभी नहीं पहुंचेगी, ठीक है। उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, longitudinal wave. I told you sound is a longitudinal wave because, because it has compressions and rarefactions, right. इनके पास कंप्रेशंस एंड रेयरफैक्शंस है। ऑल्सो, ऑल्सो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, मीडियम के मॉलिक्यूल्स, वो वाइब्रेट कैसे करते हैं, back and forth, back and forth, right. तो साउंड अगर ऐसे ट्रैवल कर रही है so they will be moving like this, है ना। साउंड अगर ऐसे ट्रैवल कर रही है so they will be moving like this, ठीक है। तो मतलब वो क्या करते हैं, एक्चुअली वाइब्रेट तो करते हैं, but they vibrate along the direction of the wave. तो मतलब जिस डायरेक्शन में साउंड जा रही है उसी डायरेक्शन के along they will vibrate. That is the main reason and that is also characteristic of the longitudinal wave, ठीक है। तो यहाँ पे जो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन मिल रहे हैं आपको, उसकी वजह से हम ये बोल सकते हैं कि sound wave is a longitudinal wave, ठीक है। कंप्रेशन अब क्या होते हैं, कंप्रेशन होते हैं region of high pressure high density, मतलब कंप्रेस कर दिया, सबको कंप्रेस कर दिया है, मतलब सारे पार्टिकल एक जगह इकट्ठे हो गए हैं, तो बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला इलाका हो गया है, राइट। बहुत सारे पार्टिकल्स एक ही जगह इकट्ठे हो गए हैं, हाई प्रेशर हो गया है, we will be calling it a compression region, ठीक है। अगर अब हम रेयरफैक्शन की बात करते हैं तो पार्टिकल्स दूर दूर चले गए, ठीक है, आराम से सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो गई है, दूर दूर पार्टिकल चले गए हैं, रेयरफैक्शन रीजन मतलब बहुत ही कम प्रेशर, बहुत ही कम density, that's why that is the area of what, rarefaction, ठीक है, रीजन ऑफ व्हाट, ठीक है, चलो, nature of sound wave is what? Longitudinal nature, all right, because it, because of the compressions and rarefactions, right? As you can see here, compressions and rarefactions are moving along, they are moving ahead, right? तो compressions, rarefactions, compressions, rarefactions ऐसे मूव करते जा रहे, मूव करते जा रहे, करते जा रहे, alright. So you need to understand कि जो साउंड वेव होती है एक्चुअली में sound wave is a region which is, uh, मतलब साउंड वेव के अंदर रीजन्स होते हैं जो कि कंप्रेशंस एंड लॉन्गिट्यूडिनल होते हैं, ठीक है। So you will be getting regions of compressions, you will be getting regions of rarefactions whenever a sound propagates, alright. चलो अब हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड वेव देखते हैं। तो पहला जो हमने कैरेक्टरिस्टिक देखा था वो देखा था एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड का मतलब होता है जब देखो मैंने तुम्हें वाइब्रेशन बताया था ना, मीन पोजीशन, ठीक है। अब जब मुझे एनर्जी मिलेगी तो I will be moving back and forth obviously, तो मैं कहाँ जाऊंगी, अपने मीन पोजीशन से हल्का सा इधर जाऊंगी, राइट, और फिर वापस आ जाऊंगी। If I get more energy तो मैं थोड़ा ज़्यादा दूर जाऊंगी, ठीक है, और वापस आ जाऊंगी। फिर उतना ही डिस्टेंस में अपोजिट डायरेक्शन में जाऊंगी और वापस आ जाऊंगी, right. So that is the vibration. So whenever, whenever a particle gets more energy they get more amplitude, ठीक है, वो ज़्यादा दूर चले जाते हैं फिर वापस आ जाता है, फिर ज़्यादा दूर चले जाते हैं वापस आ जाते हैं। So this distance, this displacement is what the amplitude, ठीक है। तो ज़्यादा एनर्जी वाली अगर वेव हिट करेगी तो ज़्यादा एम्पलीट्यूड होगा, कम एनर्जी वाली वेव हिट करेगी तो कम एम्पलीट्यूड होगा। हो सकता है पार्टिकल बस यहाँ जाए वापस आ जाए, फिर यहाँ जाए वापस आ जाए, बस इतना सही कर सकता है, राइट। सो एम्पलीट्यूड क्या होता है? Maximum displacement of a vibrating particle from its mean position. अपने मीन पोजीशन से मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कितना दूर जाके वापस आ जाता है, वो जो डिस्प्लेसमेंट है दैट इज दी एम्पलीट्यूड। इसे हम स्मॉल ए कैपिटल ए से शो करते हैं। और अगर तुम्हें इस तरीके का ग्राफ मिलेगा तो तुम कैसे पता करोगे? तुम देखोगे कितना कर्व है, सी दिस ब्लू लाइन, इस ब्लू लाइन में एम्पलीट्यूड ये हुआ, ठीक है। फिर देखो बड़ा एम्पलीट्यूड के लिए यही वाला कर्व और बड़ा हो जाता है, छोटे एम्पलीट्यूड के लिए यही वाला कर्व छोटा हो जाता है, alright. So you can get the displacement by the height of this wave, ठीक है, ऐसे तुम्हें पता चल सकता है। चलो नेक्स्ट आप देखो वेवलेंथ। एक वेव की लेंथ इज कॉल्ड वेवलेंथ, ठीक है, मतलब एक वाइब्रेशन के अंदर कितना डिस्टेंस ट्रैवल करता है। जैसे ये मीन पोजीशन एक बार जाएगा, एक बार डिस्प्लेसमेंट करेगा, ठीक है, तो ये एक बार एम्पलीट्यूड हुआ, ठीक है, वापस आया, अगेन उसने इतना ही डिस्टेंस ट्रैवल किया तो ट्वाइस ऑफ एम्पलीट्यूड, फिर अपोजिट डायरेक्शन में गया, अगेन एम्पलीट्यूड, वापस आया, twice of amplitude, so it gets 4 times of amplitude, you are getting a wavelength, ठीक है। तो मतलब एक वाइब्रेशन के अंदर जो पार्टिकल है गया वापस आया, अपोजिट डायरेक्शन में गया वापस आया, this is one vibration, one wave, ठीक है। तो वन वेव या फिर वाइब्रेशन के अंदर कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, that is wavelength. Also यहाँ पे तुम्हें पता चल सकता है जो पास वाले कंप्रेशंस हैं इन दोनों के बीच में भी वेवलेंथ होता है, ठीक है, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो भी वेवलेंथ होता है, और रेयरफैक्शंस के बीच का डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो भी क्या होता है, वेवलेंथ होता है। रिमेंबर दैट, ठीक है। चलो टाइम पीरियड की बात करते हैं। सो टाइम पीरियड में मतलब क्या होता है कि एक वाइब्रेशन को कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम लग रहा है, ठीक है, एक वाइब्रेशन को कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम लग रहा है, that is what call the time period, ठीक है। सो यहाँ पे और यहाँ पे हम ये बात जानते हैं it is time period, so its unit will be second, time की सेकेंड होती है ना। ऑलराइट, तो नेक्स्ट हम देखते हैं फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी मतलब एक सेकेंड के अंदर कितने सारे वाइब्रेशंस हो रहे हैं, दैट इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो मतलब अगर ज्यादा बार वाइब्रेशंस हो रहे हैं, लाइक लेट्स से एक सेकेंड के अंदर 50 वाइब्रेशंस हो रहे हैं, तो जब फ्रीक्वेंसी कितना हो गया, 50 हर्ट्ज हो गया, ठीक है। The unit of frequency is hertz, capital H small z, ठीक है। And you will get the frequency like this. देखो तुम ऐसे गिन सकते हो, 1, ठीक है, this is one wave, 2 wave, 3 wave. तो अगर यहाँ तक 1 सेकेंड होता है तो you are getting 3 waves in 1 second, that means you are getting the frequency as 3 hertz. Alright, हाँ, that's how you are going to get the frequency. अब देखो फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड के बीच में हमने रिलेशन देखा था, क्या देखा था? Time period equals to 1 upon frequency. This is the relation between the time period and the frequency. Time period मतलब वन वेव का कितना टाइम लगा, दैट इज टाइम पीरियड। और फ्रीक्वेंसी मतलब एक सेकेंड के अंदर कितने नंबर ऑफ वाइब्रेशंस या फिर कितने वेव्स कंप्लीट किए, ऑलराइट, दैट इज फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब देखो हमने क्या किया, वेव वेलोसिटी देखा। वेव वेलोसिटी का मतलब होता है कि भाई कितना डिस्टेंस ट्रैवल करती है वेव, कितने टाइम में ट्रैवल करती है, that is called wave velocity, ठीक है। तो अगर मैं इनका रिलेशन देखूं वेव वेलोसिटी का किसके साथ, with wavelength, with time period, ठीक है, इन सब के साथ अगर मैं रिलेशन देखती हूँ, because I know one wave को डिस्टेंस कितना होता है, वन वेव का डिस्टेंस जो होता है that is wavelength, right. And one wave को कितना टाइम लग रहा है कवर अप करने में, वो क्या हो गया, time period. So I can write wave velocity as distance traveled by one wave divided by time taken by one wave, and we call this distance as a wavelength And we call this time taken as a time period. So this is the relation. Wave velocity equals to wavelength upon time period. अब ये वन अपॉन टाइम पीरियड का रिलेशन हमने फ्रीक्वेंसी के साथ अभी अभी देखा था, है ना। तो हम क्या कर सकते हैं, टाइम पीरियड की जगह पे हम लोग फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला रख सकते हैं, that is one upon frequency. One upon frequency रखते ही we get a new formula which is wave velocity equals to wavelength into frequency. That's how we are going to get that. All right. चलो नेक्स्ट मूव करते हैं pitch. I told you pitch is all about the frequency. जिसकी मतलब, अ, जो फ्रीक्वेंसी का सेंसेशन होता है ना, उसे ही हम पिच बोलते हैं, ठीक है। और अगर हमें ज़्यादा फ्रीक्वेंसी मिल रही है so we are getting a high pitch, ठीक है, that means we are getting a shrill voice, ठीक है। और अगर हमें कम फ्रीक्वेंसी मिलती है, लो फ्रीक्वेंसी मिलती है, so we will be getting a low pitch. और लो पिच में हमें क्या मिलेगा, हॉर्स साउंड मिलेगा। ऑलराइट, चलो फिर हमने देखा था loudness and softness. Loud voice मतलब कोई जोर से कुछ बोले, बहुत ज़्यादा एनर्जी अगर निकल कर आती है, दैट इज लाउडनेस। एम्पलीट्यूड, ज़्यादा एनर्जी, ज़्यादा amplitude, loudness of the sound, ठीक है। कम एम्पलीट्यूड, कम एनर्जी, सॉफ्ट साउंड, ठीक है। So you will be getting loudness and softness as the amplitude, उनका रिलेशन कुछ एम्पलीट्यूड से होता है, ठीक है। फिर देखो क्वालिटी एंड टिम्ब्रे, कोई भी दो वॉइस आपस में कैसे डिफरेंट होती है, वो किसकी वजह से होती है, क्वालिटी बताती है। देखो यहाँ पे जैसे इमेजिन करो तबला बज रहा है, ठीक है, और फ्लूट बज रहा है, तो तबले की जो साउंड होती है और फ्लूट की जो साउंड होती है, अगर उन दोनों का हम सेम एम्पलीट्यूड रख दें, अगर हम उन दोनों का सेम फ्रीक्वेंसी रख दें, तो भी इन दोनों की वॉइस आपको समझ में आ जाएगी कि कौन सी वॉइस तबले की है और कौन सी वॉइस फ्लूट की है, राइट। तो आप कैसे पहचान पाए कि भाई ये तबले की है या फ्लूट की है, just because of this quality. Alright, so this quality helps us to differentiate the sound. कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं ये हमें बताती है। इंटेंसिटी, इंटेंसिटी के बारे में आपको बताती हूँ। इंटेंसिटी वैसे तो हम बात कर चुके हैं कि भाई एक एरिया में से कितनी साउंड एनर्जी एक सेकंड में निकलती है, that is intensity and that is fixed for everyone. This is an objective quantity, alright, this is an objective quantity, right? क्योंकि you can get here the more energy the more intensity. Also it can be calculated by the formula, alright? It does not depends on the, uh, capacity of your ears, alright? चलो फिर हमने लाउड्स एंड इंटेंस, लाउडनेस और इंटेंसिटी के बीच में हमने डिफरेंस देखा था। लाउडनेस का मतलब ये तो डिपेंड करता है हमारे कानों पे, किसी के लिए सेम वॉइस लाउड भी हो सकती है और वही वॉइस किसी और के लिए सॉफ्ट हो सकती है। So it is based on the ears, right, your capacity of ears. और इसी तरह की जो इंटेंसिटी होता है, this is same for everyone, this is what objective quantity, alright, and this is a subjective one, ठीक है।
चलो अब हम देखते हैं reflection of sound. I told you reflections means sound energy is coming, getting reflected and goes back. ठीक है, that is reflection. आती है एनर्जी टकरा के वापस चली जाती है into the same medium, that is called reflection. Alright, so we did see it and we use that reflection, right? इस रिफ्लेक्शन की वजह से we have seen the echo, right? अब देखो रिफ्लेक्शन के टू लॉज हमने स्टडी किए थे। पहला, angle of incidence is equal to angle of reflection. Second, reflected ray, incident ray and normal lie in the same plane. That's what we have studied, right? उसके बाद हमने प्रूव भी किया था that it is totally true, sound does follow these rules. ठीक है, तो मतलब जो रिफ्लेक्शन के रूल्स हैं वो सचमुच में साउंड फॉलो करती है, that's what we have seen. ठीक है, फिर उसके एग्जाम्पल्स भी हमने देखे थे, मेगाफोन में उसका एग्जाम्पल होता है रिफ्लेक्शन का। ठीक है, and it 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 what does it, जो मेगाफोन होता है वो करता क्या है एक्चुअली में, जो साउंड एनर्जी होती है ना उसको एक ही डायरेक्शन में फोकस कर देता है। So it is so easier to call someone और सारा एनर्जी एक ही डायरेक्शन में फोकस रहता है, राइट? ये मेगाफोन हमें ये हेल्प करता है एक्चुअली। फिर हमने साउंड बोर्ड में भी इसका एग्जाम्पल देखा, राइट? साउंड बोर्ड में आप इसका एग्जाम्पल कैसे देख सकते हैं कि भाई सभी को साउंड मिलना चाहिए, राइट? अगर कोई बड़े से हॉल है, ठीक है, तो माइक पे जो भी इंसान बोल रहा है सबको आवाज़ सुननी चाहिए, एंड उसमें हम लोग साउंड बोर्ड का यूज़ करते हैं रिफ्लेक्शंस के हेल्प से, राइट? अब देखो echo, we, I told you about echo. Echo में क्या होता है, रिफ्लेक्शन ऑफ द साउंड होता है। हम ज़ोर से बोलते हैं, ठीक है, वो साउंड दूर जाती है किसी हिल से या फिर किसी माउंटेन से टकरा के वापस हमको सुनाई देती है, that is echo. So the sound coming back to you after reflection is what? It's echo, alright? And we all we have seen that कि इसके लिए हमें टू इकोज को सुनने के लिए व्हाट वी नीड, हमें चाहिए कि दो साउंड के बीच में वन बाय टेन सेकेंड का डिफरेंस हो। अगर दो साउंड के बीच में वन बाय टेन सेकेंड का डिफरेंस नहीं होता है तो हमें वो दोनों साउंड अलग-अलग नहीं सुनाई देंगी, हमें वो एक ही सुनाई देंगी। And this is called persistence of sound, persistence of sound, alright. फिर हमने ये फॉर्मूला देखा था, velocity is equals to two D by D. Two D by T क्यों? टू डी बाई टी क्यों? क्योंकि साउंड यहाँ से प्रोड्यूस हुई, वो गई, उसने डी डिस्टेंस ट्रैवल किया, राइट? उसके बाद टकराने के बाद वो वापस सुनाई दी, तो उसने क्या किया, एक बार गई एक बार वापस आई, ट्वाइस ऑफ डिस्टेंस ट्रैवल किया, right? That's why we have written velocity is equals to twice of distance divided by time taken you hear your echo, alright? That's what we have derived and we seen it. Minimum distance सुनने के लिए, मतलब इको सुनने के लिए जो मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए that should be 17 metre, ठीक है। We have calculated that using the same formula.
ऑलराइट, अब कंडीशंस देखो तुम साउंड इसके इको के कंडीशंस हैं कि कम से कम 17 मीटर का डिस्टेंस तो होना ही चाहिए। किसके बीच में? जो साउंड प्रोड्यूस कर रहा है उसके और जो रिफ्लेक्ट कर रहा है उसके बीच में, ठीक है। मतलब किसी हिल या फिर तुम्हारे बीच में there should be the minimum 17 metre distance if you want to hear a echo, ठीक है। फिर देखो वेवलेंथ जो है साउंड की वो उस ऑब्स्टेकल से जिससे टकरा के वापस आ रही है रिफ्लेक्टर से, उससे कम होना चाहिए, उसकी जो हाइट है उससे कम होना चाहिए। Only then you will be hearing your echo, ठीक है। और जो इंटेंसिटी ऑफ साउंड की कम से कम इतना तो होना ही चाहिए कि वापस आगे तुम्हें सुनाई दे। पता चला ट्रैवल करते करते ही जो इंटेंसिटी है वो कम हो गई, ठीक है, और तुम्हें तुम्हारे तक इको पहुंचा ही नहीं, राइट। ऐसा नहीं होना चाहिए। ऑल राइट, we have, फिर उसके बाद हमने ये बहुत सारी रेंज देखी थी कि हम लोग जो ह्यूमंस होते हैं ना वो काफ़ी अच्छी रेंज तक सुन सकते हैं, right. 20 hertz to 20 kilo hertz तक हम सुन सकते हैं, ठीक है। फिर जो बच्चे होते हैं वो 30 किलो हर्ट्ज तक सुन सकते हैं, सोचो कितना ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का साउंड वो सुन सकते हैं। फिर जो एल्डर्स होते हैं वो कम फ्रीक्वेंसी का साउंड सुनते हैं, देखो ट्वे-, 10 टू 12 किलो हर्ट्ज ही रह जाता है इनका तो, है ना। दैट्स वाई फिर हम ऐसा होता है कि जब हम एज करते हैं तो हमारा हियरिंग कैपेसिटी जो है वो डिक्रीज होने लगता है। फिर डॉग्स का देखो 50 किलो हर्ट्ज तक वो सुन सकते हैं, ठीक है। बैट्स देखो 100 किलो हर्ट्ज तक वो सेंस कर सकते हैं। एलिफेंट्स और वेल्स देखो लेस देन 20 हर्ट्ज साउंड को भी वो सुन सकते हैं। ओ माय गॉड, ठीक है। अब देखो, अब मैं तुम्हें बताती हूँ, there are, uh, waves and according to frequency there are 3 types of waves. पहली कैटेगरी आती है ऑडिबल वेव जो हमें सुनाई देती है ह्यूमंस को, right, and that is what 20 hertz to 20 kilo hertz, ठीक है। तो देखो ऑडिबल वेव जिसकी फ्रीक्वेंसी होती है 20 hertz to 20 kilo hertz, that wave is known as the audible wave, ठीक है। अल्ट्रासोनिक वेव मतलब 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर, ठीक है, मतलब 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा अगर फ्रीक्वेंसी हुई तो that comes into the category of ultrasound, ultrasonic wave, ultrasound तो नहीं होता। इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक 20 हर्ट्ज से कम, ठीक है, तो मतलब ऐसी साउंड जिनका फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम होता है वो किसकी कैटेगरी में आती है, इंफ्रासोनिक साउंड की कैटेगरी में आती हैं, ठीक है। फिर हमने देख ही लिया भाई जो स्पीड होती है सॉलिड में सबसे ज़्यादा होती है साउंड की, then liquid and then gas. तो गैस, सोचो गैस में कितनी कम होती है सॉलिड के कंपैरिजन में, और फिर भी बोलते ही हमें सुनाई में आ जाता है, है ना, कितना क्विक हो जाता है। तो सोचो सा-, जो गैस, जो, अ, साउंड ट्रैवल कर रही है सॉलिड के अंदर वो कितनी तेजी से करती है।
ऑलराइट, और देन वी हैव लर्न कि जो टेम्परेचर होता है उसकी भी डिपेंडेंसी होती है। If there is high temperature you will get the more speed of sound. मतलब टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ साउंड की स्पीड भी बढ़ती जाती है, ठीक है। और वो किस फॉर्मूले पे बेस्ड है वो देखो, velocity at T temperature, velocity at zero temperature, uh, plus 0.61 multiplied by the temperature difference, ठीक है। So by using this formula you are going to get what the sound, the speed of sound, right? तो तुम्हें पता चल जाएगा। वैसे पता है क्या होता है, अगर इन्वायरमेंट का या फिर मीडियम का 1 डिग्री सेल्सियस अगर बढ़ जाता है तो जो स्पीड ऑफ साउंड है वो 0.61 मीटर पर सेकेंड से इंक्रीज हो जाती है। ये चीज़, ये फैक्ट अगर तुम रिमेंबर रखोगे ना तो ये फॉर्मूला तुम अपने आप उसको बना लोगे, ठीक है। So that's, uh, we have done it, right. अब let's see the noise pollution. Sound है तो नॉइज भी होगा, राइट। नॉइज पोल्यूशन को, uh, हम अगर रोकना चाहते हैं तो वैसे हम साउंड को एलिमिनेट तो नहीं कर सकते, but we can definitely do something like कि हम लोग कम, uh, वॉल्यूम पे गाने सुन सकते हैं, राइट, ज़्यादा शोर नहीं करें, ठीक है, ये दैट इज़ इम्पॉर्टेंट। और एक्चुअली में, uh, इस नॉइज़ से हमें खुद को बचाना बहुत ज़रूरी है, because it can definitely give us और harm our ears. Alright, and that's why you have to listen the songs at the low voice, ठीक है, try to do it at least, ठीक है। So that was it in this revision. Alright, we have revised the whole chapter and, uh, next lecture में हम लोग क्या करने वाले हैं, ओलंपियाड लेवल के क्वेश्चंस करने वाले हैं। So be ready to do that, ठीक है। अगेन एक बार रिवीजन कर लेना तुम लोग। So thank you so much for watching the video. Please like it, share it, subscribe it and do not forget to click on the bell icon so that you will remain notified for the upcoming videos. Thank you so much.